तो हेलो दोस्तों, बंटवारे का एक और मार मैं आपको दिखाने वाला हूँ। सन 1947 के बाद का जो सिचुएशन रहा है, जो पलायन की प्रक्रिया पूरे एक भूभाग पे भारतीय उपमहाद्वीप में जो पड़ी ही, जिसमें बंटवारा हुआ भारत और पाकिस्तान का, उस दौर में जब लोग पलायन यहाँ से किए हैं तो उस दौर की जो जो आप कह सकते हो कि जो धरोहरें थी वो कुछ इस प्रकार की आज स्थिति में है। और यहाँ पर जो परिवार थी वो इन चीज़ों का उपयोग करती थी, इन घरों का उपयोग करते थे। इस घरों में इस तरह से ये बना हुआ करता था हुआ करता था करीब आज़ादी के पहले। लेकिन समय बदला, समय परिवर्तित हुआ और आज ये जो है खंडहर में तब्दील हो चुका है, जैसा कि आप देख पा रहे हो। धीरे धीरे ये और जीर्ण शीर्ण होता जा रहा है। आने वाले कुछ वर्षों में आपको ये शायद देखने को ना मिले। चलिए हम लोग कुछ क्लोज इसका देखते हैं, कुछ इसके और डिटेल में हम लोग समझेंगे और कुछ इसके बनावट का कुछ नक्काशियाँ भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ पर, ये जो आप देख रहे हो ये खपड़ैल का बना हुआ हुआ करता था उस दौर में। लोग यहाँ से जा चुके हैं और ये निशानियाँ जो हैं ये उनके खून पसीने के बनी हुई जो जो धरोहर है वो आज भी यहाँ पर विद्यमान है। ये आप देख पा रहे हो। ये अगर अब मैं थोड़ा सा और दूसरे तरफ चल के आपको कुछ दिखाऊं यहाँ पर, क्योंकि जैसा कि आप देख पा रहे हो रास्ता ठीक बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए आगे बढ़ना भी बहुत सुरक्षित नहीं है, पर फिर भी मैं थोड़ा सा आपको दिखाना चाहूँगा। ये जो है अगर आप दरवाज़ों के ऊपर देखें तो पूरी नक्काशी के साथ बनी हुई है दोनों तरफ से। यहाँ पर खड़े होने में थोड़ी दिक्कत है, इसलिए मैं पीछे हो जाता हूँ। जब लोग यहाँ से गए तो वो अपनी यादों यादों को यहीं पर छोड़ के गए। और ये आप देख पा रहे हो कि अब करीब करीब जो है मिटने के कगार पे है। पूरे इस क्षेत्र की बात की जाए तो पूरे क्षेत्र का कमोबेश स्थिति यही है, जहाँ पर काफ़ी अधिक फैमिलीज रहती थी, हिंदू फैमिलीज रहा करते थे। अब वो यहाँ से जा चुके हैं और ये धीरे धीरे खंडहर में तब्दील होता हुआ। लेकिन यादें हैं किस प्रकार से ये ये उनका उपयोग करते हुए, इस घरों का उपयोग करते हुए, इस रूम्स का उपयोग करते हुए रह करते होंगे, ये आप समझ सकते हैं कितना अथक परिश्रम से और कितने प्रयास के बाद ये घरें तैयार हुई होंगी उस दौर में। पर लोग रह नहीं पाए। मंजूर कुछ और था, समय के साथ सब परिवर्तित हो गया। और यहाँ पर आप देख पा रहे हो, ये जो छोटा सा एरिया आप देख रहे हो, इसका उपयोग जो है सामान को रखने के लिए, किसी प्रकार का वस्तुओं को रखने के लिए मेरे ख्याल से किया जाता रहा होगा उस दौर में। और आप देखें कि धीरे धीरे अब ये ऊपर से नीचे के नीचे तरफ जो है जीर्ण शीर्ण अवस्था में पहुंच गया है। लोग पलायन कर गए हैं, समय स्थिति जो है बदल चुकी है। करीब पचहत्तर से अस्सी साल के करीब हो चुके हैं इसके निर्माण हुए। तो ये हाल है आज हिंदू घरों का।